हेलो फ्रेंड, आज हम बात करेंगे कक्षा टेंथ के सामाजिक विज्ञान के कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो उसके बारे में हम देखते हैं। महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को वापस लेने का निर्णय कब लिया था? ज्यूसेप मेजिनी कौन था? रीडर पेस्ट निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में फैला था? निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रकार का सौर ऊर्जा संसाधन है? फसलों के बीच घास की पट, लंबी पट्टियाँ उगाने की विधि का उल्लेख है। जिन प्रजातियों के विलुप्त होने का खतरा है कहलाती हैं। बेल्जियम में सामुदायिक सरकार निम्नलिखित के बीच सत्ता के बंटवारे का एक अच्छा उदाहरण है। निम्नलिखित में से कौन सा विषय राज्य सूची में सम्मिलित है? पितृसत्तात्मक समाज के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सही है? भूमिहीन ग्रामीण मजदूरों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा विकासात्मक लक्ष्य है? जब हम जैविक उत्पादन बनाते हैं तो यह क्षेत्र कहलाते हैं। उसके बाद में है निम्नलिखित में से कौन सा एक बहुराष्ट्रीय कंपनी की विशेषता नहीं है? 1880 के दशक में अंत में अफ्रीका पहुंचे। हिमालय में प्रसिद्ध ने कई क्षेत्रों में वनों की कटाई का सफलतापूर्वक विरोध किया। यानी कि ये खाली जगह है, उसको एक बार आप देख सकते हो। उसके बाद में हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पे आते हैं। उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर कांग्रेस अधिवेशन का क्या महत्व था? द्वितीय विश्व युद्ध में धुरी शक्ति वाले देशों के नाम बताइए। जर्मनी को एक स्वतंत्र राष्ट्र कब घोषित किया गया था? किन्हीं तीन राज्यों के नाम बताइए जहां छत पर वर्षा जल संचयन किया जाता है।
उन फसल के औसत तापमान का नाम लिखिए जिसका उपयोग भोजन और चारे के रूप में किया जाता है। भारतीय खाद्य निगम का मुख्य कार्य क्या है? भारतीय तमिल किस देश में सम, देश से संबंधित हैं? कौन सा विषय समवर्ती सूची का है? स्मिथ और कोलार्स में क्या समानता थी? जैविक संसाधन क्या है? द्वितीयक क्षेत्र से क्या तात्पर्य है? वैश्वीकरण में संचार प्रौद्योगिकी के योगदान का विश्लेषण कीजिए। रेशम मार्ग क्या थे? यूरोप में 1848 की उदार क्रांति का क्या परिणाम हुआ? भारत में राष्ट्रवाद की योजना, सॉरी, भारत में राष्ट्रवाद की भावना जगाने के लिए उत्तरदायी किन्हीं तीन कारणों का उल्लेख कीजिए। संसाधनों के संरक्षण की आवश्यकता क्यों है? सुबह प्रजाति से आप क्या समझते हैं? कृषि क्या है? भारत में प्रचलित कृषि के प्रकारों के नाम बताइए। श्रीलंका में प्रचलित बहुसंख्यवाद के ना, के अर्थ की व्याख्या करें। उन्नीस सौ बानवे में संवैधानिक संशोधन में तीन प्रमुख प्रावधानों का उल्लेख करें। वे वास्तविक में भारत में लोकतंत्र के तीसरे स्तर को मजबूत करते हैं। हर सामाजिक अंतर सामाजिक विभाजन की ओर और नहीं ले जाता, समझाइए। ऐसा क्यों है कि आय अपने आप में उन वस्तुओं और सेवाओं का पूर्ण रूप से पर्याप्त संकेत नहीं है जिसका उपयोग नागरिक कर सकते हैं? उदाहरण दें और समझाइए। संगठित और असंगठित क्षेत्रों में प्रचलित रोजगार स्थितियों की तुलना करें। मांग जमा क्या है? इन धन के रूप में क्या माना जाता है? बहुराष्ट्रीय कंपनियों ने कुछ स्थानीय कंपनियों के साथ मिलकर उत्पादन स्थापित किया है। क्या यह स्थापित कंपनियों के लिए फायदेमंद है? यूरोप में मध्यम वर्ग के उदय के क्या कारण थे? यूरोप में राष्ट्रवाद के विकास में संस्कृति के योगदान को दर्शाने के लिए कोई दो उदाहरण चुनिए।
यहाँ पे ये गलत है। बूंद बूंद ड्रिप सिंचाई प्रणाली के बारे में आप क्या जानते हैं? हमारे जल संसाधनों का संरक्षण और प्रबंधन समय की मांग है। कोई चार कारण दीजिए। जाति व्यवस्था में परिवर्तन के योगदान देने वाले किन्हीं तीन कारणों की व्याख्या कीजिए। मान लीजिए कोई राजनेता धर्म के आधार पर अपना वोट मांगते हैं, उसके कृत्य को लोकतंत्र के मापदंड मानदंडों के खिलाफ क्यों माना जाता है? बैंकों से ऋण हमेशा लोगों की कमाई क्षमता बढ़ाने में मदद करते हैं। उपयुक्त उदाहरणों की सहायता से इस कथन की पुष्टि कीजिए। मुद्रा का उपयोग विनिमय के माध्यम के रूप में कैसे किया जाता है, उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। सविनय अवज्ञा आंदोलन या नमक आंदोलन की परिस्थितियों किस में शुरू किया जाता, सॉरी, सविनय अवज्ञा आंदोलन या नमक आंदोलन किन परिस्थितियों में शुरू किया गया था? जलियांवाला बाग हत्याकांड का वर्णन कीजिए। अनुभागीय हित समूह और जनहित समूह में से प्रत्येक का मुख्य विशेषता का व्याख्या कीजिए। नेपाल में लोकतंत्र के लिए दूसरे लोकप्रिय आंदोलन का वर्णन कीजिए। भारत में दिए गए रूपरेखा मानचित्र में निम्नलिखित में से चिन्हित कीजिए, यानी कटनी, सुंदरगढ़, सिंगरौली और नवेली। उसके बाद में भारत में दिए गए रूपरेखा मानचित्र को उसको ही चिन्हित करना है, है। विजयनगर, झरिया, बल्लोरी और पुग्गा घाटी। यह है पुग्गा घाटी। ठीक है फ्रेंड, ये क्वेश्चन थे वो वेरी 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 इंपॉर्टेंट थे, उसको आप एक बार देख सकते हो।